Hello students, welcome to C S solution. आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे M S Excel function part ten. नौ पार्ट चैनल पे ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, ये पार्ट टेन है और इस पार्ट में मैं आप लोगों को कराऊंगा टेक्स्ट फंक्शन। काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है और इस फंक्शन के जितने भी एग्जाम्पल है, जितने भी पॉसिबिलिटी है, सारी आपको इसी लेक्चर में मिलेगी। और लास्ट में हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे और उस पर हम इसको समझेंगे कैसे इसको करना है। चलिए समझते हैं टेक्स्ट फंक्शन को कि ये काम कैसे करता है। Text function has let you change the way a number appears by applying formatting to it with format code. Simple function है, इसमें आपको दो आर्गूमेंट है, एक आपकी वैल्यू है, एक आपका फॉर्मेट टेक्स्ट है। मतलब इसका text text function text function का काम है न्यूमेरिकल वैल्यू को चेंज करना किसी फॉर्मेट में, जो हम इसको मेंशन करेंगे फॉर्मेट। देखिए इसका सिंटैक्स क्या है, text value comma format text. इसके दो आर्गूमेंट है, पहला इसका आर्गूमेंट है वैल्यू, वैल्यू वो है जिसको हमने चेंज करना है, फॉर्मेट टेक्स्ट वो है जो जिस फॉर्मेट में इसको हम चाहते हैं वैल्यू को चेंज करना। चलिए थोड़ा डिटेल में समझते हैं इसके आर्गूमेंट को। पहला आर्गूमेंट है value, a numerical value that you want to be converted into text. अगला है format text, a text string that define the formatting that you want to be applied to the supplied value. मतलब जो आपने वैल्यू लिखी गई है न्यूमेरिक वैल्यू, उसको आप जिस फॉर्मेट में चेंज करना चाहते हैं वो फॉर्मेट आपका यहाँ पे मेंशन किया होगा। और वीडियो में डिले इसलिए हो रहा है क्योंकि थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए थोड़ा सा डिले हो रहा है। और जैसे कि आज है पंद्रह अप्रैल और आपका पेपर है चौबीस अप्रैल को, तो पन, आज कल से लेकर तेईस अप्रैल तक आपको रोज़ एक इंपॉर्टेंट लेक्चर मिलेगा। आप उसको स्टडी कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर मैं आपको दूंगा, आपको डेफिनेटली जे नौ सौ उनतालीस में हेल्प मिलेगी। बाकी जो पेपर अपलोड करने की सीरीज है प्रीवियस पेपर की, वो वैसी कंटिन्यू रहेगी, लेकिन साथ में आपको एक इंपॉर्टेंट लेक्चर रोज़ मिलेगा। सिंपल वे में अगर इसको हम समझे तो टेक्स्ट फंक्शन में क्या होता है, value you want to format, यहाँ पे आपकी वो वैल्यू आएगी जिसको आप चेंज करना चाहते हैं किसी फॉर्मेट में, और यहाँ पे आएगा उस फॉर्मेट का कोड कि आपको किस फॉर्मेट में इसको चेंज करना है। आपका फॉर्मेट कुछ भी हो सकता है। अब हम समझते हैं इसके एग्जाम्पल को। एग्जाम्पल नंबर वन, पहला एग्जाम्पल है, फंक्शन लिखा है टेक्स्ट, ठीक है, और इसमें ब्रैकेट में लिखा है हमने one two three four point five six seven, ये आपकी वैल्यू है। और कॉमा के बाद जो अगला है ये आपका फॉर्मेट है। फॉर्मेट क्या है, डॉलर करेंसी का साइन है, hash comma double hash zero point zero zero. इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये इस नंबर को चेंज करेगा इस फॉर्मेट में। आपका रिजल्ट क्या आएगा, ये वाला रिजल्ट, आपका रिजल्ट आएगा dollar comma two three four point five seven. अब वो कैसे आया समझते हैं।
Currency with a thousand separator and two decimal like this, मतलब हमने लगाया डॉलर, मतलब आपको जो रिजल्ट आएगा उसमें स्टार्टिंग में डॉलर आएगा, ठीक, और आगे लगा हैश, हैश का मतलब है आपकी एक वैल्यू आएगी, जैसे कि वन टू थ्री फोर में से आपका आएगा वन, फिर आएगा कॉमा, फिर है डबल हैश, डबल हैश का मतलब है अगली दो वैल्यू आएगी दैट इज़ टू थ्री, फिर है जीरो, जीरो का मतलब है अगली वैल्यू आएगी दैट इज़ फोर, ठीक है। उसके बाद है पॉइंट, पॉइंट क्या है डबल जीरो, डबल जीरो का मतलब है कि पॉइंट के बाद आपकी दो डेसिमल की, डेसिमल के बाद आपकी दो वैल्यू आएगी, मतलब दो डेसिमल प्लेस तक हम इसको लिखेंगे। तो डेसिमल के बाद आपकी वैल्यू कितनी है फाइव सिक्स सेवन, और जो फाइव सिक्स सेवन के बाद लास्ट में सेवन है आपका, जो आपका सिक्स है ये वाला, ये आपका राउंड हो जाएगा सेवन में, तो ये बन जाएगा पॉइंट फाइव सेवन। आपका रिजल्ट क्या आएगा dollar one comma two three four point five seven, ये आपका रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर। अगला फंक्शन क्या है, equal to text today comma M M slash D D slash Y Y. M M का मतलब है मंथ, ये आगे है डबल डी का मतलब है डे, वाई वाई का मतलब है ईयर, मंथ डे ईयर। और टुडे आपको पता है कि जो टुडे फंक्शन का काम क्या होता है, करंट डेट को रिटर्न करना। मतलब जब भी आप टुडे फंक्शन लिख लेंगे, लिखेंगे तो आपकी करंट डेट आएगी, जैसे आज की डेट है पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस, तो मैंने एग्जाम्पल आज का ही लिया है। टुडे में आपका आ जाएगी पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस, ये वैल्यू आ जाएगी टुडे में, आपकी वैल्यू होगी। और हमें इसको चेंज करना है इस फॉर्मेट में, क्योंकि जो एक्सेल का डेट फॉर्मेट होता है वो आपका मंथ डे ईयर होता है, इसको आप याद रखेंगे, मंथ डे ईयर इसका फॉर्मेट होता है एक्सेल का। तो हमारा आंसर क्या आएगा मंथ डे ईयर में, मतलब हमारा आंसर आ जाएगा, यहाँ पे लिख दिया मैंने, आंसर आपका आएगा मंथ डे ईयर में जीरो चार स्लैश पंद्रह स्लैश दो हज़ार बाईस, जीरो चार पंद्रह बाईस, ये आपका आंसर आएगा इसमें, क्योंकि पहले मंथ फिर डे फिर ईयर, ये आपकी टू टुडे आपकी वैल्यू होगी, ये आपका फॉर्मेट हो गया। क्लियर। अगला आता है आपका text today comma D D D D. Today में आपकी फिर से आज की डेट आएगी, जैसे कि पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस, और आज क्या वार है फ्राइडे। तो जब भी आपका चार बार डी आएगा इसका मतलब है कि ये कहेगा return day of the week, मतलब पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस को कौन सा डे है फ्राइडे, तो आपका फ्राइडे आ जाएगा और भी पूरा नाम आएगा। इस लेक्चर के एंड में मैं आपको इसके सारे केस बताऊंगा कि डबल डी ट्रिपल डी कैसे कैसे काम करते हैं, लेकिन इसको आप समझिए कि टुडे कॉमा चार बार डी है, इसका मतलब ये है कि टुडे में आपकी वैल्यू आ जाएगी। वैल्यू क्या है पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस, क्योंकि टुडे का काम है करंट डेट को रिटर्न करना। क्लियर। कॉमा चार बार डी है, इसका मतलब ये है कि आपका डे ऑफ द वीक आएगा, वो भी पूरा नाम आएगा। तो पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस को आज क्या वार है शुक्रवार, तो इसका आएगा फ्राइडे आंसर। अगला फंक्शन है text now H colon M M A M slash P M. Now का काम क्या होता है, नाउ का काम होता है current date and current time को एक साथ रिटर्न करना, मतलब डेट एंड टाइम को एक साथ करता है रिटर्न नाउ फंक्शन, ठीक है। और हमने फॉर्मेट लगाया है, मतलब आपके यहाँ पे नाउ में रिजल्ट आ गया पंद्रह अप्रैल दो हज़ार बाईस, एक, एक तो ये आ गया, साथ में टाइम आ गया आज का, जैसे कि नौ बज के चौवन मिनट हो चुके हो रहे हैं, ये आपका टाइम आ गया है।
लेकिन हमने फॉर्मेट लगाया है एच मतलब एच का मतलब है हावर मतलब कौन से कितने घंटे हो चुके हैं? नौ घंटे। आपका आंसर आएगा नौ डबल कोलन लगेंगे एम एम का मतलब है मिनट। कितने मिनट हुए हैं? चौवन मिनट। और A M slash P M इनमें से कौन सा टाइम चल रहा है अभी? पी एम चल रहा है। तो नौ चौवन, नौ बज के चौवन मिनट पी एम आ गया आपका आंसर। टेक्स्ट आपका सिंपल फ़ंक्शन होता है, इसके दो आर्गूमेंट है, पहले इसका वैल्यू है, दूसरा फॉर्मेट है। वैल्यू आपकी वो है जिसको आप करना चाहते हैं चेंज उस फॉर्मेट में, और फॉर्मेट आपका कुछ भी हो सकता है। अगला हमारा फ़ंक्शन है, अगला हमारा क्वेश्चन है text zero point three eight five comma zero point zero percent. ये आपकी वैल्यू है, ये आपका फॉर्मेट है। तो zero point three eight five को हमने करना है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो परसेंट में चेंज, इसका आंसर क्या आएगा? Thirty eight point five percent. ठीक, अगला अगला क्वेश्चन है, टेक्स्ट फ़ंक्शन है, हमने लिखा वन थ्री टू, आगे आगे लगाई हमने ज़ीरो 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 छः ज़ीरो लगी है, कॉमा, आगे इसका फॉर्मेट आ गया zero point double zero E, E का मतलब है एक्सपोनेंशियल प्लस डबल ज़ीरो, ये इसका फॉर्मेट है। हमारे पास नंबर क्या था? वन थ्री टू एक दो तीन चार पाँच छः ज़ीरो, ठीक है। हमने लगाया है ये form a notation, scientific notation है, हमें इसका फॉर्मेट चेंज करना है, तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा? पहले लिखा हमने जीरो, जीरो में आपका क्या आ जाएगा? पहली डिजिट मतलब वन, फिर लिखा हमने डॉट, डॉट आ गया, फिर आ गया डबल जीरो, डबल जीरो का मतलब है नेक्स्ट टू डिजिट आएगी, that is three two, clear. उसके बाद लगाया ई, आपका ई आ जाएगा, फिर लगाया प्लस, प्लस आ जाएगा, फिर लगाया हमने डबल जीरो, डबल जीरो का मतलब यहाँ पे ये है कि पॉइंट के बाद आपकी कितनी डिजिट है। देखिए पॉइंट के बाद आपकी डिजिट कितनी है, एक दो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसलिए आपका रिजल्ट आएगा जीरो आठ। ये देखिए ये आपका रिजल्ट है one point three two E plus zero आठ। जीरो आठ आपका इसलिए आया क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक आपकी आठ डिजिट है, मतलब वन को छोड़ देंगे आप, वन के बाद जब पॉइंट लगा तो पॉइंट के बाद थ्री टू के बाद आपकी छः जीरो है, तो छः दो आठ, आठ डिजिट हो गया आपकी पॉइंट के बाद। पॉइंट के बाद आपकी आठ डिजिट है, इसे आपका answer zero point one point three two E plus zero eight आया। अगला क्वेश्चन था text one two three four five six seven eight nine eight, एक नंबर है, हमने इसमें फॉर्मेट लगाया ट्रिपल हैश पैरेंथेसिस, फिर लगाया triple hash hyphen four time hash quotation mark. जो आपका फॉर्मेट होगा वो आपका कोटेशन मार्क में होगा, इसको आप याद रखेंगे। तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, हमने लिखा है कि शुरू में आपके तीन हैश आएंगे, तीन हैश का मतलब है आपके तीन डिजिट आएगी इस इस नंबर की, तो तीन डिजिट क्या है वन टू थ्री। फिर हमने बोला इसको पैंतीस में बंद करो, बंद हो जाएगी, ठीक। अगला हमने बोला कि तीन डिजिट आएगी, अगली डिजिट कौन सी है चार पाँच छः, उसके बाद लगाया हमने हाइफन, फिर आपकी चार डिजिट बच गई है सेवन एट नाइन एट, इसलिए आपका ये रिजल्ट आ गया। काफ़ी सिंपल है, आपको वैल्यू दी गई होगी, आपने वैल्यू को करना है फॉर्मेट चेंज, हमने ये फॉर्मेट लगाया तो फॉर्मेट आपका ये आ गया। हैश का मतलब होता है आपकी एक डिजिट की वैल्यू। अगला फंक्शन क्या है, टेक्स्ट फंक्शन है, हमने लिखा one two three four comma लगाया और यहाँ पे लगा दी हमने zero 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 zero, मतलब आठ बार जीरो लिखी है। तो हमारे इसमें क्या आंसर होगा, वन टू थ्री फोर में टोटल डिजिट कितनी है चार, एक दो तीन चार, ये टोटल चार चार डिजिट का नंबर है, ठीक है। लेकिन हमें चाहिए रिजल्ट आठ डिजिट में, मतलब हमें रिजल्ट आपका आठ डिजिट में चाहिए, तो वो कैसे आएगा, वन टू थ्री फोर तो वैसे ही रहेगा, लेकिन शुरू में हम जीरो ऐड कर देंगे, मतलब ये टोटल जीरो आपकी सात है।
आठ नहीं सात है। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, मतलब आपका रिजल्ट सात डिजिट में आएगा, लेकिन चार हमें दी गई है तो हम क्या करेंगे, हम इसमें लीडिंग जीरो ऐड करेंगे, मतलब शुरू में तीन जीरो ऐड कर देंगे, बाकी रिजल्ट आ जाएगा, मतलब zero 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 one two three four, मतलब हमारा रिजल्ट आठ डिजिट में आ गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, हमारा रिजल्ट सात डिजिट में आ गया। सॉरी बार बार मैं आठ बोल रहा हूँ, आठ नहीं सात होगा। दोबारा समझ समझाता हूँ आपको मैं कि सात जीरो दी गई है, मतलब हमें इस वैल्यू को इस फॉर्मेट में चेंज करना है। वो कैसे होगा, हमारा टोटल रिजल्ट सात डिजिट में हमें चाहिए, लेकिन हमें दी गई है चार डिजिट, तो कैसे होगा, शुरू में तीन जीरो ऐड होगी और लास्ट में नंबर वैसे रहेगा one two three four, total कितने हो गए चार। अब हम देखेंगे J O I T post code नौ सौ तीन में क्वेश्चन क्या आया था। मैक्सिमम लोगों से यह क्वेश्चन गलत कैसे हो गया, अब देखते हैं। क्वेश्चन था आपका, in the Excel cell the cell A two contain, आपका सेल ए टू है वो वैल्यू, उसमें वैल्यू क्या है आपकी दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, उसमें वैल्यू है। Then what will be the value return by formula equal to text A two comma four time D's, four time D. इसका आंसर क्या आएगा, फ्राइडे। अब वो फ्राइडे कैसे आया समझते हैं। मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपको डी चार बार दिया गया है तो इसका मतलब होता है ये कहेगा रिटर्न डे। इसके मैंने चारों केस लेकर आया हूँ आपके लिए। जैसे कि आपको पता है कि सी एस सोल्यूशन आपको देता है एडवांस नॉलेज, डिटेल नॉलेज, इसलिए मैं आपको सिर्फ डी ही नहीं बल्कि एम भी कराऊंगा, साथ में वाई भी कराऊंगा। सबके हम चार चार केस देखेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको मैं पॉइंट समझाने जा रहा हूँ कि आपको पेपर में क्वेश्चन आया था ये वाला, यहाँ पे दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की जगह आपको ए टू लिखा गया था, मतलब ए टू में आपकी ये वैल्यू है, ये आपका सेल रेफरेंस था, लेकिन ए टू के अंदर आपकी वैल्यू आ गई ये वाली दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, आगे दिया गया है डी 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 डी। तो जैसे मैंने आपको पिछले एग्जाम्पल में टुडे में कराया था, आगे मैंने लिया था डबल डी ए, तो आपका आंसर फ्राइडे आ गया था। इसमें आपका आंसर फ्राइडे इसलिए आया क्योंकि दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को आपका जो डे है वो फ्राइडे है। और अब देखते हैं केसेस। पहला केस क्या है, अगर आपको चार बार डे दिया गया हो तब आपने करना है return full name of day, मतलब आपको जो डे है उसका पूरा नाम आएगा, जैसे कि फ्राइडे है पूरा नाम आएगा। लेकिन अगर इसमें एक डी कम कर दिया जाए, आपको दिया गया है ट्रिपल डी, तब भी आपका डे रिटर्न होगा, लेकिन वो आपका हाफ रिटर्न होगा, मतलब फ्राइडे का एफ आर आई, मंडे का एम ओ एन, संडे का एस यू एन, वेडनेसडे का डब्ल्यू ई डी, मतलब आपका नाम छोटा हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। लेकिन अगर वो डबल डी हो जाए, मतलब एक डी और कम कर दे, इसको हम डबल डी कर दे, तब क्या होगा, तब आपका डे रिटर्न नहीं होगा, तब आपकी डेट रिटर्न होगी। ट्रिपल डी फोर डी में आपका डे रिटर्न होगा, लेकिन सिंगल डी और डबल डी में आपका डेट रिटर्न होगी। लेकिन डबल डी और सिंगल डी में भी अंतर है। वो अंतर क्या है, डबल डी में आपकी जो डेट रिटर्न होगी वो आपकी टू डिजिट में होगी, मतलब जैसे कि दस है, जैसे कि वैल्यू आपकी है नौ तो आपका ज़ीरो नाइन आएगा, वैल्यू है आठ, ज़ीरो आठ आएगा, वैल्यू है सिक्स सिक्स, ज़ीरो सिक्स आएगा। लेकिन अगर बात की जाए सिंगल डिजिट की, उसमें आपकी सिंगल डिजिट आएगी, जैसे कि थ्री को तीन लिखेंगे, एक को एक, पाँच को पाँच। लेकिन कुछ वैल्यू ऐसी होती है जो पहले से ही डबल डिजिट में होती है, जैसे कि आपका है बारह, तो बारह को आप सिंगल डिजिट में नहीं लिख सकते, उसको आपको बारह ही लिखना पड़ेगा। ये डिफरेंस है इन दोनों में। तो चार बार डी आएगा तो आपका डे रिटर्न होगा, पूरा नाम फ्राइडे सैटरडे पूरा नाम आएगा जो भी होगा। तीन बार डी होगा तो उसका हाफ नेम होगा, फ्राइडे का एफ आर आई, मंडे का M O N clear. Double D होगा तो आप उसको डेट रिटर्न करेंगे, उसकी डेट जो आपकी डेट होगी वो आपकी डबल डिजिट में होगी। अगर वैल्यू आपकी छः है तो जीरो छः लिखेंगे, पाँच है तो जीरो पाँच लिखेंगे। लेकिन जो वैल्यू पहले से डबल डिजिट में है उसको आप डबल डिजिट में ही लिखेंगे। सिंगल इस, इसके केस में सिंगल डी में आप लिखेंगे सिंगल डिजिट, लेकिन जैसे कि तीन चार पाँच छः को आप सिंगल लिखेंगे ऐसे, लेकिन डबल डिजिट में इसको लिखेंगे आप ऐसे। और सिंगल डिजिट, सिंगल डी में अगर कोई वैल्यू ऐसे आती है दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, उसको आप इस तरीके से लिखेंगे डबल डिजिट में, क्योंकि इसको आप सिंगल नहीं लिख सकते। जैसा आपका डब डी का केस है वैसा आपका एम का केस है। एम का क्या मतलब है, हो सकता है आपको कि इस बार पेपर में एम पूछ लिया जाए, तो अगर चार बार एम होगा उसका क्या मतलब होगा, मंथ। जिस तरीके से चार बार डी आपका डे रिटर्न करता था, उस बार आपका इस, इस तरीके से अगर चार बार एम होगा तो वो आपका वो मंथ रिटर्न करेगा, आपका पूरा नाम आएगा मंथ का। जैसे कि जनवरी का पूरा जनवरी J U J A N U R Y, फरवरी का पूरा नाम आएगा, मार्च का M A R C H आएगा। लेकिन अगर आपका तीन बार एम होगा तो उसका हाफ नेम हो जाएगा, जैसे कि जनवरी का जैन जे ए एन, मार्च का एम ए आर, अप्रैल का अप्रैल का ए पी आर, ऐसा हो जाएगा। लेकिन अगर हम डबल एम कर दें, जिस तरीके से डबल डी में आपका डिजिट आती थी वैसे आपका डबल एम में भी डिजिट आएगी। मतलब अगर आपका कौन सा मंथ है, पहला मंथ है, सेकंड मंथ है, सातवां मंथ है, तो आपकी डबल डिजिट आएगी। मतलब अगर आपका सातवां मंथ है आप लिखेंगे जीरो सेवन, सेकंड मंथ है आप लिखेंगे जीरो टू, मतलब डबल डिजिट आएगी। लेकिन अगर आपका सिंगल डी होगा, सिंगल एम होगा, सॉरी सिंगल एम होगा, तब लिखेंगे आप सिंगल डिजिट, मतलब आपका थर्ड मंथ है आप लिखेंगे थ्री। लेकिन इसमें भी वही होगा कि जो मंथ आपके डबल डिजिट के होते हैं उसको आप डबल, उसको आप सिंगल में नहीं लिख सकते। जैसे कि आपका नौ के बाद आपकी आती है दस ग्यारह बारह, दस ग्यारह बारह को आप सिंगल एम में भी और डबल एम में भी डबल डिजिट में लिखेंगे। लेकिन उसके अलावा जो वैल्यू आपकी सिंगल डिजिट में है वो आपकी सिंगल एम में सिंगल डिजिट आएगी, लेकिन डबल एम में वो डबल डिजिट आएगी। मतलब तीन को लिखेंगे आप जीरो थ्री डबल एम के केस में, लेकिन सिंगल एम के केस में लिखेंगे आप ओनली थ्री, ओनली थ्री। ये इसके केसेस हो गए। और लास्ट में आता है आपका वाई वाई, जैसे आपका डबल, जैसे आपका D D D D M M M M, वैसे आपका वाई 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 होता है, डे मंथ ईयर। अगर चार बार वाई होगा तो वो आपका रिटर्न करेगा ईयर, तीन बार वाई होगा तभी ईयर आएगा। मतलब अगर वाई आपका चार बार हो चाहे तीन बार हो, आपका पूरा ईयर का आएगा, दो हज़ार बाईस दो हज़ार इक्कीस जो भी है आपका पूरा आएगा, उसमें वैल्यूज़ की है। लेकिन अगर वो सिंगल वाई हो या फिर डबल वाई हो तब वो आएगी डबल डिजिट में।
2022 का बन जाएगा बाईस, दो हज़ार इक्कीस का बन जाएगा इक्कीस, दो हज़ार बीस का बन जाएगा बीस। मतलब इसमें आपके सिंगल वाई डबल वाई के केस में डबल डिजिट में आंसर आएगा और ट्रिपल वाई और चार वाई वाई होगा तो आपका पूरा ईयर आएगा। जैसे कि 2015 आए तो 2015 पूरा आएगा, ट्रिपल वाई के केस में 2015 पूरा आएगा। लेकिन अगर डबल वाई होगा तो आपका पंद्रह आएगा, सिंगल वाई होगा तो पंद्रह आएगा। आप समझ गए होंगे। तो इस पूरे लेक्चर में हमने टेक्स्ट फंक्शन को पूरा समझ लिया है। ये मैंने आपको डी एम वाई तीनों तीनों के केस समझा लिए, तीनों के चार चार केस होते हैं। आपको इस वीडियो के बाद इस लेक्चर की पीडीएफ हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगी। आज मैंने सारे MS EXCEL के फंक्शन और जो भी इंपॉर्टेंट फंक्शन इंपॉर्टेंट लेक्चर कराए हैं COMPUTER के, सबकी पीडीएफ चैनल पर दे दी है। आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप खुद भी सर्च कर सकते हो। आपको टाइप करना होगा टेलीग्राम पे at the rate C S capital में अंडरस्कोर सॉल्यूशन नाइन्टी फाइव, आपको चैनल मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो का कंटेंट पसंद आया, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। क्योंकि JOA939 का पेपर सबसे पहले आपको इस चैनल पे सॉल्व मिलेगा। जैसे आपका पेपर कंप्लीट होगा उसके बाद पेपर को मैं सॉल्व करूंगा और आपको मैं दे दूंगा और उसी पेपर के बाद मैं उसकी कट ऑफ भी बनाऊंगा पूरी एनालिसिस करके। और एक बात और आपको और बता देता हूँ मैं कि JOA939 का जब पेपर मैं सॉल्व कराऊंगा वो पेपर काफ़ी स्पीड में होगा, मतलब उसमें मैं सिर्फ आपको आंसर बताऊंगा, लेकिन उस पेपर के बाद जो अगला लेक्चर आएगा उसमें बताऊंगा आपको मैं डिटेल एनालिसिस। जैसा कि आपको पता है कि मैं हर एक पेपर की करता हूँ डिटेल एनालिसिस, कंप्लीट एनालिसिस, लेकिन जिस दिन मैं JOA939 की आंसर की दूंगा उस दिन आपको मैं काफ़ी स्पीड में आंसर बताऊंगा, लेकिन उसके अगले लेक्चर में बताऊंगा मैं उस पेपर की डिटेल एनालिसिस। ऐसा मत सोचिए कि एनालिसिस नहीं होगी, एनालिसिस हर हर क्वेश्चन की होगी। See you soon in next video with new topic, new concept, new knowledge. Thank you. Have a nice day.